पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता से एक खबर सामने आ रही है जहां पर आर जी कर हॉस्पिटल में एक महिला डॉक्टर का संदिक्द हालत में शब मिलने के मामले में एक संजय राय नामक व्यक्ति को गिरफतार कर लिया गया है ये बड़ी खबर आ रही है सीदे कॉलकाता से कि किस तरह हॉस्पिटल में एक महिला डॉक्टर का संदिक्द हालत में शब मिलता है और उसके बाद वो कि मौझूद सरकार के उपर सवाल खड़े हुने लगते हैं प्रशासन पर सवाल खड़े हुने लगते हैं अखला कि पुलिस ने जाच के दौरान संजर रहनामक के विक्ति को गिरिफतार भी किया लेकिन बीजेपी ने इस मामले पर खुलका सरकार के सामने मोडचा खुल दिया है बीजेपी की ओर से परदरशन किया जा रहा है इस मामले की उच इस तरिये जाच करवाने की भी मांग की जा रही है लापरमाही के भी आरोप लगाय जा रहे हैं और आपको बता दें कि कॉलकत्ता के सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टर का शमिला तो शफ पर कई जगा चोट के निशान भी मौझूद थे इसलिए ये कहा जा रहा है कि ये हत्या भी हो सकती है मेडिकल कॉलिज की अमर्जिंसी बिल्लिंग में ये शमिला था जबकि डॉक्टर की नाइट शिफ्ट थी और सबसे बड़ा सवाल ये है कि मौत कैसे हुई शरीर पर चोट के निशान कैसे आए और मुझ से खून आ रहा था चैरे और नाखून पर भी चोट के निशान देखे गए थे पीडित के गुपतांग से लगातार खून बहा जा रहा था पुलिस ने ये दावा किया कि डॉक्टर की हत्या सुबद 3 से 6 के बीच हुई तब कि पोस्टमॉटम रिपोर्ट किस तरह से इशारा कर रही है कि मरने से पहले किस तरह से बेरहमी से अत्याचार किया गया ये जो आप तस्वीरे देख रहे हैं डॉक्टर में कितना आक्रोश वरा हुआ है कि उनके साथ कि एक डॉक्टर अब उनके बीच नहीं रही एमर्जनसी वार्ड में डॉक्टर की नाइट शिफ लगी थी और पोस्टमॉटम रिपोर्ट और चोट के निशान बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं कि ये कैसे हुआ और कब हुआ जब पोस्टमॉटम रिपोर्ट आती है तो डॉक्टर टाइम भी बता देते हैं सभी डॉक्टर का विद्रो प्रदर्शन लगातार जा रही है इस मामले में अब सियास्त भी चालू हो गई है इसी के साथ एमल अगनी मित्रा पॉल का भी क्या कहना है आईए आपको सुनवाते हैं देखिए आज जो ब्राइट एक डॉक्टर जो पोस्ट ग्राजुएर्ट ट्रेनी आज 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 जीकर जैसा हस्पिटल में काम कर रहे थे जो जिस हालत में उनका बॉड़ी मिला गया कम्प्लीटली निर्बस्त्र और बहुत बॉड़ी में ब्रुइस्स खत जो है बहुत ज़्यादा इसको देकर लगता है उसको रेप करके खून किया गया है तो हम लोग का दाबी है सी बी आई इंवेस्टिगेशन हो और ऐसे भी शाम के वक्त के बाद आप पोस्टमाटम नहीं कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर इन लोग पोस्टमाटम कर रहे हैं यह हम को सुनने में आ रहे हम लोग चाते हैं कि परिवार ये बोले कि वो प्रिजर्व करें बॉड़ी और कल हम लोग केंडरी सरकार के कोई हस्पताल से पोस्टमाटम करेंगे करकि यहाँ का यह सरकार का स्टेट सिस्टम से अगर पोस्टमाटम हो तो जो सचाई है वो फिर से दब जाएगा इस मामले में डॉक्टर एक परिजर्व का भी बयान सामने आया है जो की बहुत वाइरल हो रहा है आई आपको सुनवाते हैं उबयान फिमेल डॉक्टर के साथ उन्होंने रेप किया इसको बुरी तरह से मारा गया और अभी उनकी पोस्टमाटम रिपोर्ट आई है जिसमें जब मैंने पोस्टमाटम रिपोर्ट को पढ़ा तो काफी emotional में हो गया था पढ़के क्योंकि वो पढ़ी भी नहीं जा रही एक्शुली इस लेवल तक मतलब उस डॉक्टर के साथ बुटली और बुरा विभार किया गया है रेप किया गया है मार दिया है उसको उस डॉक्टर रा क्या कसूर था इस लेवल तक law and order की situation है कि एक सरकारी hospital आरजी कर medical college में एक local party जिसकी सरकार वहाँ पे चल रही है उसके गुंडे घुसकर उस डॉक्टर को रेप कर देते हैं उसको मार देते हैं और उपर से उस principal और dean को दबाव बनाते हैं report change करने का और जो हमारे मानिया principal और dean है वो उस रिपोर्ट को change करने की सिफारिस भी डालते हैं वो change करवा ने की पूरी कोशिश करते हैं लेकिन बहाँ है वो resident doctors जो हमारे वहाँ पर पहुंच के उस reports को change करने से बचवाते हैं इवन principal और नेता चाह रहे दे कि उनकी जो reporting है वो किसी pass वाल medical college में हो पस्चिब मंगाल में ममता दीदी के सरकार के तहत ना मा ना माटी ना मानुस सुरक्षित है जिस प्रकार से एक शव बरामद हुआ है एक महिला junior doctor का एक सरकारी अस्पताल में वो भी seminar hall में उनकी duty के बाल आरजी कर medical college में उसमें पता चलता है कि उनके साथ बलातकार और फिर उनकी हत्या की गई है परिवार का भी यही कहना है जो report सामने आई है उससे भी यही प्रतीत होता है परन्तु सवाल यह पूछा जाएगा कि पस्चिम बंगाल में ममता बैनर जी home minister भी है health minister भी है और उधर अगर एक महिला डॉक्टर एक जूनियर डॉक्टर जो duty पर है अस्पताल में ही सुरक्षित नहीं है तो संदेश खाली में उनकी क्या स्तेती होगी अब सरकार जो है लीपा पोती करना चारी है एक inquiry committee बनाई है जिसमें कि जांच के लिए interns को रखा गया और ऐ सीब्या जांच की मांग कर रही है क्या परिवार और जो पिडित है उनके अधिकार के लिए क्या सीब्या की जांच पर राजी और स्विकार होगी सरकार परंतु सवाल ये पैदा होता है कि पस्चिम मंगाल में यह माहौल यह जो कानून व्यवस्ता है वो इतनी बिगड़ी क्यों है यह इसलिए बिगड़ी है क्योंकि वोटबैंक की राजनिती के चलते ममता बैनर जी महिलाओं के साथ नहीं पिड़तों के साथ नहीं संदेश खाली की पिड़तों के साथ नहीं शाह जहां के साथ उनकी सरकार खड़ी हो जाती है उनकी सरकार जो उत्तर होगी मम्ता बैनल जी की सरकार की तो तब तक महिला और सुरक्षित रहेंगी कानून व्यवस्था पूर्ण तरीके से ध्वस्थ हो चुकिया पस्चि मंगार में अब इस पूरे मामले में जांच समीधी बनाए गई है जिसमें सभी इंटरंस को लिया गया है और वो लोग है जो टी एमसी के करीबी हैं जिसके इस मामले पर परदा पढ़ जाए और जो कि पूरे डॉक्टर की टीम है वो परिवार वाले सभी CBI जांच की मांग पकर कर रहे ह जिससे जल्द के जल्द डॉक्टर के आरोपी को पकड़ा जाए अम ममता पैनर जी की सरकार पर सवाल लगातार खड़े हो रहे हैं कि 24 घंटे से इतने मामले को लेकर अभी तक कॉलकत्ता में उबाल चारी है ऐसे एपडेट्स के लिए देखते रहे हैं निउस्वेल इंडि कि यदिया